हेलो फ्रेंड्स, मैं अमित कुमार और प्रो trading एकेडमी की Money Grow educational video series में आप सभी को मैं बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज हम लोग जो स्टॉक के बारे में बात करेंगे उसका नाम है Asian Granito. दोस्तों, ये स्टॉक बहुत ज़्यादा गिर रहा है, मैं कुछ दिन से ऑब्जर्व कर रहा था, लेकिन आज इसमें एक बहुत ही अच्छा हलचल दिखाया गया है। मतलब चार्ट में जो है वो हम लोगों को दिख रहा है एक बहुत ही अच्छा हलचल, और वो भी एक अच्छा खासा सपोर्ट लेवल पे। मैं पूरा चीज आपको एक्सप्लेन करूंगा। उससे पहले दोस्तों, आपको भी अगर मुझे कोई स्टॉक का एनालिसिस रिक्वेस्ट करना है तो आप मेरा Telegram चैनल ज्वाइन कर सकते हैं और वहां पे डिस्कशन बोर्ड पे आप अपना रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। Telegram चैनल का लिंक इस वीडियो के नीचे और डिस्क्रिप्शन में दोनों जगह पे दिया हुआ है। तो फ्रेंड्स, चलिए और देर न करते हुए हम लोग शुरू करते हैं Asian Granito share price analysis. दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले कृपया इस डिस्क्लेमर को पढ़ लीजिए, ये बहुत ही महत्वपूर्ण है। और एक बात है दोस्तों कि stock market जो है ये एक बहुत ही रिस्की बिजनेस है। आप अपने फाइनेंशियल एडवाइजर से बात किए बिना कोई भी पैसा stock market में मत लगाइए, क्योंकि आप जो भी पैसा लगाएंगे उसका रिटर्न का कोई गारंटी stock market में नहीं होता है। तो stock market में पैसा लगाने से पहले आप ज़रूर अपने फाइनेंशियल एडवाइजर या फाइनेंशियल प्लानर से एक बार कंसल्ट कर लीजिए। तो फ्रेंड्स, हम लोग आ गए हैं Asian Granito के टेक्निकल चार्ट में और मैंने यहाँ पे डेली चार्ट लिया है। लेकिन दोस्तों, ये जो फॉल है इसको समझने के लिए थोड़ा बहुत फंडामेंटल समझना जरूरी है। तो हम लोग technical analysis से पहले पहले थोड़ा फंडामेंटल एनालिसिस कर लेते हैं, और उसके लिए हम लोग पहले जाएंगे गूगल न्यूज़ पे और उसके बाद जाएंगे स्क्रीनर डॉट इन पे। तो दोस्तों चलिए देख लेते हैं। तो फ्रेंड्स, हम लोग आ गए हैं गूगल न्यूज़ पे। आप सामने देख पा रहे हैं कि गूगल न्यूज़ खुला हुआ है। दोस्तों, यहाँ पे एक बहुत ही अच्छा न्यूज़ आपको देखने को मिलेगा। यहाँ पे आप देखिए, Asian Granitos profit jump two fold to rupees twenty five crore in Q three F Y twenty one. तो दोस्तों, अगर इसका जो प्रॉफिट है वो इतना ही जंप हुआ है तो प्राइस इतना गिर क्यों रहा है भाई? क्योंकि दोस्तों, अगर कोई स्टॉक में प्रॉफिट ज्यादा हुआ है वो तो अच्छा बात है। इसका मतलब दोस्तों कि ऊपर में जो रिटेल ट्रेडर खरीद के बैठा हुआ था, जिसको लग रहा था कि और ऊपर जाएगा, मोस्ट प्रोबेबली जो है प्राइस को नीचे इसलिए धकेला जा रहा है ताकि वो लोग डर से निकल जाए, और जैसे ही वो लोग डर से निकल जाएंगे तो जो बिग इन्वेस्टर है वो नीचे से अपना पोजीशन बनाएंगे और प्राइस को ऊपर लेके जाएंगे। क्योंकि दोस्तों, अगर कोई क्वार्टर में जंप हो रहा है टू फोल्ड का, मतलब डबल हो रहा है अपना प्रॉफिट, तो क्यों भाई उसमें से इन्वेस्टर निकल के जाएगा। तो फ्रेंड्स, चलिए हम लोग स्क्रीनर डॉट इन पे जाते हैं और कुछ चीज देख लेते हैं इसके बारे में।
तो फ्रेंड्स, हम लोग आ गए हैं स्क्रीनर डॉट इन पे और हम लोगों के सामने Asian Granito का fundamentals पेज खुला हुआ है। तो दोस्तों, पहला जो चीज fundamentals में मैं देखता हूं वो आप सभी जानते हैं कि बुक वैल्यू। बुक वैल्यू अगर देखेंगे तो 174 इसका बुक वैल्यू है, रुपीज 174। यहाँ पे जो करंट मार्केट प्राइस दिख रहा है ये येस्टरडे का दिखा रहा है, ये हम लोगों के लिए मायने नहीं रखता है दोस्तों। आज का जो करंट मार्केट प्राइस जा रहा है वो 170 रुपीज के आसपास जा रहा है, मतलब जो करंट मार्केट प्राइस है वो बुक वैल्यू के नीचे चला गया है। इसका मतलब दोस्तों इस स्टॉक में एक अपॉर्चुनिटी शायद क्रिएट हो रहा है। और दोस्तों इसके बाद आप देखेंगे तो आरओसी अगर देखेंगे तो 10 से ऊपर है, 11.8, और आरओई थोड़ा सा खराब है 8.89। लेकिन ये जो है ये आने वाले टाइम में जो है इंक्रीज की तरह जा सकता है, क्योंकि दोस्तों Asian Granito एक ऐसा कंपनी है जो सीरामिक कंपनी है और इसका जो बिजनेस है वो बहुत ही डाइवर्सिफाइड बिजनेस है, तो इसका बिजनेस जो है वो डूब जाना लगभग असंभव है। तो दोस्तों यहाँ पे अगर मैं आरओई को देखूंगा तो मैं बोलूंगा कि इसमें जो है एक रॉकेट बन नहीं सकता है, ये कोई रॉकेट जैसा ऊपर नहीं जा सकता है, लेकिन इसका गिरने का चांस भी कम है। तो फ्रेंड्स चलिए हम लोग जाते हैं इसके प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट पे और देखते हैं प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट हम लोग को क्या बता रहा है। तो फ्रेंड्स हम लोग आ गए हैं Asian Granito के प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट पे। यहाँ पे अगर आप देखेंगे, मैं अगर 2018 से देखना चालू करूंगा तो आप देखिए कॉन्टिन्यूअसली इसका जो सेल्स है वो इंक्रीज हो रहा है। यहाँ पे जो टीटीएम है, मतलब जो करंट ईयर है, उसमें थोड़ा सा डिक्रीज नजर में आ रहा है, और वो तो दोस्तों सभी कंपनी के लिए सेम है, क्योंकि जो लॉकडाउन था उस टाइम पे रियल्टी सेक्टर का कोई भी काम नहीं हो रहा था। और आप जानते हैं अगर बिल्डिंग नहीं बनेगा उस टाइम पे कुछ नहीं होगा तो सिरामिक टाइल्स का लोग करेगा क्या। फिर भी आप देखिए सेल्स बहुत ज्यादा गिरा नहीं है, लगभग इसका जो सेल्स है वो ठीक ही था। ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी देखेंगे दोस्तों तो बीच में कम हो गया था और 2019 के बाद ऑपरेटिंग प्रॉफिट भी आहिस्ता आहिस्ता बढ़ने लगा है। इस साल तो सब कंपनी का ही ऐसा हालत है कि कम है, लेकिन इसका फिर भी जो ऑपरेटिंग प्रॉफिट आपको दिख रहा है वो लगभग पिछले साल से सेम है। दोस्तों ऑपरेटिंग प्रॉफिट को छोड़ के आप अगर नेट प्रॉफिट मतलब प्रॉफिट बिफोर टैक्स और नेट प्रॉफिट दोनों को देखेंगे तो आपको दिखेगा जो प्रॉफिट बिफोर टैक्स है यहाँ पे भी थोड़ा सा डिक्रीमेंट है जो पिछले साल है उसके हिसाब से, लेकिन नेट प्रॉफिट में आप अगर देखेंगे तो नेट प्रॉफिट इंक्रीज हुआ है, क्योंकि दोस्तों ये जो सेक्टर है इसका टैक्स बहुत ज्यादा घट गया है। आप जानते हो कि सेंट्रल गवर्नमेंट जो है टैक्स का रिस्ट्रक्चरिंग किया है और उसके हिसाब से इसका जो 30% कॉर्पोरेट टैक्स था वो गिर के 19% हो गया है। मतलब इसका जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो पहले से बढ़ गया है और इसीलिए आप यहाँ पे ईपीएस देखेंगे तो ईपीएस भी इस साल का आपको उठा हुआ दिखेगा। तो फ्रेंड्स Asian Granito का जो प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट है ये भी हम लोगों को खराब कुछ नहीं बता रहा है। यहाँ पे जो बता रहा है ये एक स्टैंडर्ड के हिसाब से बता रहा है। मैं यहाँ पे ये नहीं बोल सकता कि ये बहुत अच्छा है तो ये भाग के चला जाएगा ऊपर, नहीं, ये भाग के नहीं जाएगा। लेकिन दोस्तों ऐसे ही अगर चलता रहा तो लॉन्ग टर्म में ये एक बहुत ही अच्छा प्रॉफिट या बहुत ही अच्छा रिटर्न हम लोगों को दे सकता है, क्योंकि इसका जो प्राइस अभी चल रहा है वो बुक वैल्यू के नीचे चल रहा है। तो फ्रेंड्स चलिए हम लोग जाते हैं इसके बैलेंस शीट में और वहां पे देखते हैं कि लॉन्ग टर्म के बेसिस पे ये कंपनी हम लोगों को क्या बता रहा है। तो फ्रेंड्स हम लोग आ गए हैं Asian Granito के बैलेंस शीट में। यहाँ पे अगर आप देखेंगे दोस्तों 2017 से अगर देखना चालू करेंगे तो कैश रिजर्व देखिए ईयर ऑन ईयर बेसिस पे आपको इंक्रीमेंट में दिखेगा और अच्छा खासा इंक्रीमेंट में दिखेगा। तो फ्रेंड्स लॉन्ग टर्म में ये जो है एक बहुत ही पॉजिटिव पॉइंट है। आप यहाँ पे बोरोइंग्स को देखेंगे तो बोरोइंग्स थोड़ा सा बढ़ गया था बीच में, लेकिन अभी फिर से आप लास्ट तीन साल से देखेंगे तो बोरोइंग्स अच्छे से घट रहा है। मतलब कंपनी जो प्रॉफिट कर रहा है उसके हिसाब से ये अपना लोन को भी चुकता कर रहा है। तो कंपनी का बैंकरप्ट होने का भी चांस बहुत कम है। तो दोस्तों ये भी एक पॉजिटिव पॉइंट की तरह ही हम लोग देखेंगे। यहाँ पे एक ही नेगेटिव पॉइंट है दोस्तों, वो है फिक्स्ड एसेट। फिक्स्ड एसेट आप देखेंगे तो फिक्स्ड एसेट आप देखिए लास्ट तीन साल से फिक्स्ड एसेट थोड़ा थोड़ा करके गिर रहा है। तो दोस्तों इसको मैं एक नेगेटिव पॉइंट बोलूंगा, ये एक नेगेटिव पॉइंट है। तो फ्रेंड्स जो हम लोगों को यहाँ पे बैलेंस शीट में भी दिख रहा है, बैलेंस शीट में भी हम लोगों को दो पॉजिटिव दिख रहा है, एक चीज नेगेटिव दिख रहा है। तो फ्रेंड्स बैलेंस शीट भी इतना खराब कुछ नहीं है कि प्राइस जो एकदम धड़ाधड़ गिर के नीचे चला जाए और एकदम गिर के खत्म हो जाए। जैसे अभी इसका प्राइस गिर रहा है ऊपर से, लोगों को देख के तो यही लग रहा है कि भाई गिर के खत्म हो जाएगा, लेकिन दोस्तों उतना भी खराब बैलेंस शीट या प्रॉफिट एंड लॉस स्टेटमेंट इसमें नहीं है कि एकदम शेयर का प्राइस जो है वो गिर के खत्म हो जाएगा। देखने से तो दोस्तों यही लग रहा है कि ये जो है एक पैनिक सेलिंग करवाने का जो है कोशिश हो रहा है। तो फ्रेंड्स चलिए हम लोग जाते हैं टेक्निकल चार्ट में और वहां पे कुछ देखने का कोशिश करते हैं। तो फ्रेंड्स हम लोग आ गए हैं Asian Granito के टेक्निकल चार्ट में और मैंने यहाँ पे डेली चार्ट लिया है और यहाँ पे अगर मैं सभी लाइन को ड्रॉ कर देता हूँ तो आपको ये चार्ट कुछ ऐसा दिख सकता है। दोस्तों ये जो लाइन आपको दिख रहा है तीनों नीचे का, ये तीनों मेजर सपोर्ट लाइन है। मैं अगर चार्ट को छोटा कर लूंगा तो आपको दिखेगा यहाँ पे, आप मेरा सपोर्ट रेजिस्टेंस का वीडियो भी अगर देखे हैं तब भी आपको पता चलेगा। आप देखिए कितना अच्छा ये पहले रेजिस्टेंस के लिए काम किया था। तो ये एक्सपेक्टेड है कि प्राइस जब ऊपर से नीचे आएगा तो ये सपोर्ट का ही काम करेगा, क्योंकि आप देख सकते हो यहाँ पे भी ये सपोर्ट का काम कर चुका है। फिर मेरा जो एवरेजिंग लाइन है ये भी यहाँ पे सपोर्ट का काम कर चुका है और इससे पहले भी ये एक सपोर्ट का काम हिस्टोरिकली भी किया है। तो दोस्तों इसी हिसाब से हम लोग क्या कर सकते हैं, हम लोगों का अगर चार्ट में आप देखेंगे तो यही लाइन मार्क किया हुआ है एंट्री के बेसिस पे हम लोगों ने जो लाइन मार्क किया है वो है वन सिक्सटी रुपीज का। दोस्तों और एक चीज है, यहाँ पे मैं पैनिक सेलिंग क्यों बोल रहा हूँ, देखिए जितना टाइम ये सपोर्ट लाइन के आसपास आने का कोशिश कर रहा है, इसका वॉल्यूम देखिए कितना बढ़ गया है। दोस्तों एक बार में इसका वॉल्यूम जो है फाइव टाइम सिक्स टाइम से भी ज्यादा हो गया है जब ये सपोर्ट लाइन के पास आ रहा है। इसका मतलब दोस्तों आज के डेट में जो डेट है ट्वेंटी फिफ्थ फरवरी 2021, शायद आज के डेट में एक कोई भारी भरकम पैनिक सेलिंग हुआ है और यही रीजन है दोस्तों, इसीलिए मैं आज इस video को बना रहा हूं। और मेरे हिसाब से जो बोल रहा है वो हिसाब यही बोल रहा है कि वन सिक्सटी रुपीज के आसपास हम लोगों का एंट्री होना चाहिए, क्योंकि ये पहले भी एक अच्छा खासा सपोर्ट का काम कर चुका है। अगर दोस्तों ये नीचे फॉल कर रहा है तो मुझे पता नहीं है कि ये कितना दिन और पैनिक सेलिंग दे सकता है। हो सकता है और एक दो दिन भी ये सेल करने का कोशिश किया जाए ताकि रिटेल ट्रेडर जो है इससे निकल जाए, तो हो सकता है ये थोड़ा बहुत और नीचे आएगा। तो उसी हिसाब से दोस्तों अगर हम लोगों को एंट्री के बाद मतलब वन सिक्सटी रुपीज में जब हम लोग एंट्री कर लेंगे उसके बाद अगर प्राइस नीचे आता है तो हम लोगों का जो एवरेजिंग रहेगा वो एक सौ दस रुपया के आसपास रहेगा, वन वन जीरो, एक सौ दस रुपया के आसपास रहेगा। और दोस्तों अनफॉर्चुनेटली प्राइस अगर और भी नीचे आता है तो दोस्तों इसके बाद सचमुच सेलिंग जो शुरू होगा वो सिक्सटी रुपीज के नीचे से शुरू होना चाहिए। तो दोस्तों हम लोग का जो एसएल रहेगा वो सिक्सटी रुपीज के नीचे रहेगा। दोस्तों एक चीज याद रखिए कि हम लोग यहाँ पे जो है पोजिशनल ट्रेड कर रहे हैं, तो कभी भी जो एसएल का प्राइस है वो टच करने से ही हम लोग का एसएल नहीं होगा। एसएल का जो प्राइस है उसके नीचे जो है प्राइस को क्लोज होना पड़ेगा डेली बेसिस पे और उसका भी लो ब्रेक होना पड़ेगा, तभी जाके एसएल होगा। नहीं तो बहुत सारा टाइम पे आप देखोगे कि प्राइस इसको टच करेगा, यहाँ पे नीचे क्लोजिंग नहीं दे पाएगा और ऊपर निकल जाएगा, तो ये भी होता है। तो एसएल जो होगा वो क्लोजिंग बेसिस पे होगा दोस्तों। अभी जो है मैं बोल रहा हूं कि एंट्री हो गया, एवरेजिंग मैंने आपको समझा दिया और एसएल भी समझा दिया। तो दोस्तों अगर हम लोगों का जो एंट्री यहाँ पे हो रहा है वन सिक्सटी रुपीज, यहाँ पे एक एवरेजिंग लेवल भी है, तो हम लोग जब एंट्री करेंगे तब पूरा का पूरा क्वांटिटी से एंट्री नहीं करेंगे। हम लोगों का जो भी रिस्क मैनेजमेंट के हिसाब से कैपेसिटी है उसका 50 या 60 परसेंट लेके ही एंट्री करेंगे और उसके बाद अगर प्राइस एवरेजिंग लेवल तक आया तो बाकी का जो क्वांटिटी है उसको हम लोग एक सौ दस रुपया पे एग्जीक्यूट करेंगे और प्राइस को जो है एवरेज कर लेंगे। और फ्रेंड्स अगर एंट्री या एवरेजिंग के बाद प्राइस अच्छा जाता है, मतलब ट्रेड हम लोगों के डायरेक्शन में जाता है और ऊपर जाता है, तो हम लोगों का जो पार्शियल प्रॉफिट बुकिंग का जो लेवल होगा वो टू नाइन्टी रुपीज होगा। मतलब प्राइस अगर घूम के टू नाइन्टी रुपीज तक जाता है तो हम लोग यहाँ पे पार्शियल प्रॉफिट बुक कर लेंगे और दोस्तों उसके बाद हम लोग इस स्टॉक को इन्वेस्टमेंट की तरह छोड़ देंगे। जैसे मैंने आपको बोला सिरामिक इंडस्ट्री जो है वो अभी भी एक प्रॉफिटेबल इंडस्ट्री है और आने वाला टाइम में भी ये शायद प्रॉफिटेबल ही रहेगा, क्योंकि दोस्तों जितना भी घर तैयार होगा, जितना भी फ्लैट तैयार होगा, सब में जो है सिरामिक लगेगा ही। तो दोस्तों इसीलिए टू नाइन्टी रुपीज के आसपास हम लोग अपना जो प्रॉफिट है उसको थोड़ा सा बुक करेंगे, मतलब 50-60% बुक करेंगे और उसके बाद बाकी के क्वांटिटी को हम लोग इन्वेस्टमेंट की तरह छोड़ देंगे। लेकिन दोस्तों एक चीज मैं बताना चाहता हूं कि इस चैनल में मैं जो भी वीडियो पोस्ट करता हूं वो मेरा पर्सनल एनालिसिस है और मैं एडुकेशनल पर्पस यहाँ पे पोस्ट करता हूँ। तो आप कभी भी मेरे ये सब लेवल के बेसिस पे आंख बंद करके ट्रेड ना करें। आप इसके ऊपर अपना भी एनालिसिस लगाए, आपका जो फाइनेंशियल एडवाइजर है उससे भी बात करें और उसके बाद ही डिसीजन ले कि आपको ट्रेड करना है या नहीं करना है। तो दोस्तों अगर ये वीडियो आपको पसंद आया है और इस वीडियो से आपको कुछ सीखने को मिला है तो इस वीडियो को यूट्यूब में जरूर लाइक करें और फेसबुक, ट्विटर ये सब जगह पे शेयर करें। और दोस्तों चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर दबाएं ताकि आने वाला हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक सबसे पहले पहुंचे। और दोस्तों अगर लाइव मार्केट में गाइडेंस चाहिए या स्टॉक एनालिसिस रिक्वेस्ट करना है तो आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं और वहां पे रिक्वेस्ट डाल सकते हैं। तो फ्रेंड्स आज के लिए इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं अगले एडुकेशनल वीडियो में।